जैब होनेनाथ जी की दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं पानिपत एक इत्यासिक शहर है इसकी कुछ खास खास चीजे मैं आज आपको दिखाऊंगा अपने इस वीडियो में बने रही है मेरे साथ लास्ट तक आए सबसे पहले लेकर चलता हूँ आपको पानिपत के म्यूजियम में यहाँ पानिपत की तीसरी लड़ाई जो मुगल और मराठो के बीच में लड़ी गई थी उस लड़ाई के काफी अफशेश यहां रखे हुए हैं वहाँ उस जमाने में जो हत्यार यह इस्तिमाल करते थे या इनकी जो लड़ाई की जन्ग की जो वर्दी होती थी जो चेन लोहे की बनी हुई है काफी सपोर्ट मिलती थी इससे तो यह सब वहाँ पे सजाया हुआ है लीजियम पहुँच गए हैं म्यूजियम में यहां म्यूजियम में अंदर कैमरा ले जाने की मनाई थी इसलिए मैं आपको बाहर से ही कुछ जलक दिखा देता हूँ और अंदर से देखने के लिए आपको गुगल पे जाना पड़ेगा वहाँ पे पानिपत म्यूजियम के नाम से आप सर्च करेंगे तो आपको अंदर की सारी फोटोग्राफी भी मिल जाएगी और वहाँ की डिटेल सब मिल जाएगी यह देखिए मुगल और मराथा सैनिकों के स्टेचूज बनाए हुए यहां पे कर दो अंदर हो कर दो यह दो यह दोगो क की सारी नाम से कि अवाई प्पड़ेगा यह दो ऑख बनाए हुए यह दोग्रोग्राफी यह दो अंदरिख माँ है अच्छ चलिए अब यहां से चलते हैं और आपको अब दिखाता हूँ यहां पे नहर पे बहुत अच्छे नजारे हैं यहां दो नहरे हैं पानी पत में एक नहर तो आपने देखी कि यह बंद पड़ी है इसमें पानी नहीं है इसी के पैरलर में एक साथ में नदी है वो हमेशा चलती रहती है मैंने तो अपने केरियर में कभी उसको बंद नहीं देखा यहाँ पे ही इसी क्रॉसिंग के नीचे एक फॉल है यह 25-30 किलो मिटर के बाद नहर पे एक फॉल बनाई जाती है जिससे इसका फ्लो बना रहे है नदी का आईए आपको ले चलता हूँ यह एक नहर के उपर नया पुल बन जया है फॉल इसके नीचे छुप गई है इसके उपर चलके आपको दिखाता हूँ शायद थोड़ी सी दिख जाए यह देखिए फ्लो कितना तेज हो जाता है एक दम यहाँ पे नहर का यह लुकेशन बिंजोल गाओं के पास पड़ती है आईए अब आपको लेके चलते हैं वहाँ जहां से यह नहर शुरू ही यह और इसके साथ में जो पहलर नहर है एक और वो दोनों मही से शुरू ही यह दोनों तो हैं इसके इलावा तीन और नहरे हैं जो वहाँ से अलग अलग कोई रोतक की साइड गई है और कोई गोहाना की साइड गई है और दो तो पानीपत मही आ रही है नहर के किनारे पे ही छोटा सा लेकिन बहुत ही खूप सूरत मंदिर मुनक तक जाने के लिए हमें नहर के साथ साथ ही चलना पड़ेगा दिखिए क्या नजारे दिखेंगे आपको इंजॉई कीजिए यह एंपिरियल रियलिटी सोसाइटी के फ्लैट हैं बिलकुल रिवर व्यू पे उन्होंने पॉइंट चुना है यह बड़ा मज़ा है यहां रहने का लोग बाहर से दूर दूर से यहां पे आके उन्होंने फ्लैट लिये हैं रिवर व्यू के कारण बहुत अच्छी लूकेशन है यह इसी रूट पे चलके हमें पानिपत रिफाइंडरी भी नजर आएगी उसके पीछे से हम लोग निकलेंगे बहुत बड़ा प्लांट है गॉर्मेंट का आउयल का आपने एंट सुना है होगा कि देदी के विर क्रेंग कि यह कि सीमे से लूट भूड़ा नजरी विर विर का बड़ा प्लांट है कि देदी कि अधने विर के पान आपने विर का प्लब प्लांट अवरा गाव लूब अवर है धुआ किसी में आग की लपते बस ये 3-4-5 किलो मेटर तक ऐसा ही नजारा रहता है लेकिन हमें बैक साइट में हमें ज्यादा नहीं दिखेगा थोड़ा सा मैं इसकी दिवार के साथ साथ जा के आपको दिखाता हूँ इनकी हाई सीकुर्टी रहती है मैं यहाँ पर चल भी नहीं सकता परस थोड़ा सा जा के मुझे वापिस जाना पड़ेगा बैक गॉर्मेंट की जगा है लीजिये पहुंच गए हैं मुनक हैड उपे यह देखिए यह वही नदी है जो पानीपत में मैंने जो आपको फॉल दिखाई थी पीछे यह वही नदी है यहाँ से यह शुरू हो रही है और इसके पीछे एक बहुत विशाल बड़ी नदी आ रही है उसमें से यह पांच डिस्टिबूट हुई है आपको मैं दिखाऊंगा अभी देखिए यह फॉल होती है यह पंदरा से बीस पच्चिस किलो मीटर के बाद नहर पे एक बार इस तरह से फॉल मनाते है इसी की वज़ा से नहरे बहती रहती है इनकी स्पीड भी ज़्यादा हो जाती है यह देखिए इस नहर के पीछे का नदारा देखिए कितनी बड़ी नहर है यह एक्चुली पीछे से ज़्यादा बड़ी नहीं है लेकिन यहां इनको पांग जगा पर पानी को डिवाइड करना था इसलिए इनों एक एरिया बड़ से देखिए आप शट से देखिए शट से यह दूसरी है और वो तीसरी है और उसके पीछे चोटी भी नजर आ रही है मैं आपको अभी रणिंग व्यू दिखाओं मैं इन सबका यह देखिए यहां से जो पहली नहर निकली है यह काफी बड़ी चोड़ी नहर है यह रोतक साइड जाई है और इसके बाद एक अभी देखेंगे हम यह दूसरी नहर है इसका साइज थोड़ा चोटा है यह पास में ही है 30-35 किलोमेटर यहां से गवाना आपके लिए है और यह वही नदी जो पानिपत जा रही है जिसमें पानी था यह वो है और इसी के ही पैवलन ये ये भी पानिपत ही जा रही है जो मैंने आपको नहीं है यह वो नहर है और इसके बाद एक और भी आएगी यहां पर यह देखिए यह वी चोटी थी नहर है इसमें थोड़ा पानी चल रहा है फुल नहीं चल रही है आईए अब इदर मुड़ते हैं पीछे चलते हैं जहां से यह पांचो डिवाइड हुई यहां से इनका शा फिर भी जितना देख सकता है मैं आपको दिखा रहा हूँ यह देखिए पूरी च्छतों से आप देख सकते हैं एक दो तीन चार और एक वो पांच पीछे दूर सामने मेरे बिल्कुल इस साइड रिफाइंडरी होने के कारण यह ओईल वाले ट्रकों का यहां पे बहुत आना जाना रहता है चलिए अब यहां से चलते हैं अब आपको ऐसी जगापे लेके चलते हैं जिसके लिए पानी पत इतना मशूर है पानी पत में तीन लड़ाईया लड़े गई और जो तीसरी लड़ाई लड़े गई उसके युद्ध स्थल पे आपको लेके चलते हैं काला आम जगा का नाम है पानी पत से हरिद्वार रोड पे 4-5 किलो मेटर चलने के बाद यह देखिए काले आम का बोर्ड आ गया है अब यहां से हमें लेफ टन करना है और यहां से सिर्फ 1-5 किलो मेटर जाके वो जगा बनी हुई है आईए आपको दिखाते हैं देखिए टन करते ही कितना अच्छा नजारा आ गया है फसले लगी हुई है साइडों पे बहुत सुंदर व्यू है लीजिए पहुंच गया है हम कालाम उस युद स्थल पे जहां पानिपत की तीसरी लडाई लड़े गई मुगल और मराठा के बीच में करता है काफी बड़ा गार्डन है यहां पे और फुली मेंटेन किया हुआ है और यह यहां पे छोटी सी जील है एक टाइम में यहां पे पानी होता था लेकिन यहां पेड़ बहुत होने की वज़ा से उस पे सुखे पत्ते बहुत गिरते थे और पानी मेंसे बहुत जल्दी से स्मेल आने लग जाती थी तो यहां पे इतनी सौफसिंग है नहीं पानी की कि उसको 3-4 दिन के बाद चेंज किया जाए तो अब यह लोग इसको में पानी प्रफते ही नहीं चुट्टी वाले दिन यहां बहुत सी फैमिलीज आती है पिकनिक मनाने अपने बच्चों के साथ 2-3 घंटे अराम से पास हो जाते हैं उनके और उनको भी कुछ बताया जाता है बच्चों को इस जगा के बारे में कर दो और आता है झाल झाल काफी बड़ी जगा पे बनाई गई है यह समारक यहाँ काफी जगा है जितने भी लोग क्यों ना आ जाएं सब के लिए बैठने की जगा है उनके बच्चों के खेलने के लिए जगा है झाल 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 मेरी आप लोगों से गुजारिश है जब भी कभी आप पानी पत के आज पास से गुजरें तो थोड़ा टाइम निकाल के यहाँ विजिट जरूर कीगे आपका दिल बहुत खोश होगा जो मैं चलता हूँ मिलूँगा आपको अपने अगले वीडियो में जय भुने नाथ जगी